और अब आइए अब एक काम की बात जानते हैं, दक्षिण में सर रखकर क्यों सोते हैं? पृथ्वी पर दो ध्रुव है, उत्तर ध्रुव एवं दक्षिण ध्रुव। दक्षिण ध्रुव से चुंबकीय प्रभाव उत्तर की ओर प्रवाहित होता है। हमें अपने पैरों को उत्तर की ओर रखकर ही सोना चाहिए, जिससे चुंबकीय प्रवाह ऊपर से नीचे की ओर रहे, यानी कि सिर से पैर की ओर चुंबकीय प्रभाव होना चाहिए। दक्षिण की ओर पैर होने से चुंबकीय प्रवाह हमारे मस्तिष्क से उठने वाली तरंगों से विपरीत हो जाता है, जिससे बुरे डरावने सपने, नींद नहीं आने की समस्या, चौंक कर उठना, चक्कर आना, उन्माद आदि बीमारियां होती हैं। इसके साथ ही मैंने स्वयं यह प्रयोग करके देखा, एक सप्ताह में उत्तर की ओर मुंह करके सोया, इससे मेरे व्यवहार में भारी परिवर्तन आया। मेरा स्वभाव चिड़चिड़ा सा हो गया। इसके अलावा काम में मन नहीं लगता था एवं दिन भर आलस्य बना रहता था। रात भी हिंसा युक्त स्वप्न आना शुरू हो गए थे। शीघ्र ही मुझे अपना सिरहाना बदलना पड़ा। इसलिए दक्षिण की ओर सर रखकर तथा उत्तर की ओर पैर रखकर ही सोना चाहिए। दक्षिण की ओर मुंह करके वार्तालाप, निर्णय, अध्ययन, आशीर्वाद लेना या देना भी नहीं करना चाहिए। गुरुवार को दक्षिण की लंबी यात्रा पर नहीं जाना चाहिए। प्रयास करें कि लंबी यात्रा गुरुवार के समय नहीं हो। प्राचीन समय से हम यह देखते आ रहे हैं, जब कोई व्यक्ति प्राण त्यागने वाला होता है तो उसे उत्तर की ओर सिर करके लिटाया जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि दक्षिण से आने वाला चुंबकीय प्रवाह उसके प्राणों को, मरने वाले के, जो मरने वाला है उसके प्राणों को उसके सर के भाग से बाहर निकाले। क्योंकि शास्त्रों में मुंह, आंख, नाक, कान से प्राण त्यागने को श्रेष्ठ माना जाता है। जिसके प्राण ऊपर के द्वारों से निकलते हैं, यानी कि कान, नाक, आंख, मुंह से निकलते हैं, वह स्वर्ग की ओर जाता है। प्राण त्यागने के पश्चात उसको पुनः दक्षिण की ओर सर करके लेटा दिया जाता है। चिता पर भी मृतक को दक्षिण या पश्चिम की ओर सर करके लेटाया।